Aao Kare Tayari में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करेंगे EduTeria Bihar current affairs की ये जो मैगजीन है, इसमें टोटल 15 PRACTICE SET दिए हुए हैं। इसका PRACTICE SET नंबर 11, 11 जो है आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। अ, इसके पहले भी हमारी 1 टू 10 PRACTICE SET की वीडियो आ चुकी है, जिन लोगों ने उसको नहीं देखा है प्लीज़ वो प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। साथ ही ये जो Bihar current affairs की मैगजीन है जिसमें टोटल एक वर्ष के घटनाक्रमों को इंक्लूड किया गया है, इस पे भी हमारी कंप्लीट वीडियो आ चुकी है जो 3 पार्ट में है। तो जिन लोगों ने उसको भी नहीं देखा है वो प्लीज़ जाके उसे देख सकते हैं। चलिए फिर बिना देर किए हुए हम प्रश्नों को देखना स्टार्ट करते हैं कि बिहार के किस जिले के प्रोफेसर अरुण कुमार झा को विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये अरुण कुमार झा को विश्व साहित्य पुरस्कार दिया गया है, ये कौन से जिले के हैं? तो ये मधुबनी जिले के हैं। सही जवाब हो जाएगा सी, मधुबनी जिले के रहने वाले हैं अरुण कुमार झा। नेक्स्ट देखते हैं question number second, Nalanda dairy C A S conformity assessment scheme mark पाने वाली देश की कौन सी डेयरी बन गई है? तो ये जो नालंदा डेयरी सी एस एस है, ये मार्क पाने वाली देश की कौन सी डेयरी बन गई है? तो ये पहली डेयरी बन गई है। सही जवाब उसका हो जाएगा डी, पहली डेयरी बन गई है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3, पेपरलेस व्यवस्था के तहत ई ऑफिस प्रणाली लागू करने वाला बिहार का पहला कलेक्ट्रेट समाहरणालय कौन बन गया है? तो ये बन गया है सहरसा। सही जवाब हो जाएगा सहरसा, सी। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4, हाल ही में बिहार के किस जिले में कोसी सफारी की शुरुआत की गई है? तो जो कोसी सफारी की शुरुआत की गई है वो सुपौल जिले में की गई है। सही जवाब हो जाएगा ए, सुपौल जिला। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5, बिहार के किस जिले में देश का सबसे बड़ा फूड पार्क बनाया जा रहा है? तो, अ, देश का जो सबसे बड़ा फूड पार्क बनाया जा रहा है वो मुजफ्फरपुर जिले में बनाया जा रहा है। सही जवाब हो जाएगा ए, मुजफ्फरपुर जिला। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6, बिहार के किस पर्वतारोही ने लाहौल स्पीति की कनामो चोटी पर 328 फुट ऊंचा तिरंगा फहराया है? तो ये जो कनामो चोटी है लाहौल स्पीति पे, इस पे 328 फुट जो ऊंचा तिरंगा फहराया है वो नंदन कुमार ने फहराया है। सही जवाब हो जाएगा ए, नंदन कुमार। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7, Bihar पुलिस ने अपने चक्र ऐप के लिए निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा स्मार्ट पुलिसिंग अवार्ड 2022 प्राप्त किया है? ये जो, अ, पुलिस, अ, पुलिस विभाग का ये ऐप है चक्र ऐप, और इसी के तहत जो है स्मार्ट पुलिसिंग अवार्ड 2022 प्रदान किया गया है और ये दिया है फिक्की ने। तो सही जवाब हो जाएगा बी, फिक्की के द्वारा इसको दिया गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8, Bihar के एकमात्र tiger reserve Valmiki tiger reserve में किस तिथि से टाइगर सफारी का शुभारंभ किया गया? तो ये बिहार का एकमात्र टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। यहाँ पे टाइगर सफारी की शुरुआत की गई है। तो इसकी जो शुरुआत की गई वो 1 नवंबर 2022 से की गई है। सही जवाब हो जाएगा डी, 1 नवंबर 2022। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9, हाल ही में बिहार के किस जिले के प्रज्वल पांडे को ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री ऋषि सुनक की कोर कमेटी में शामिल किया गया है? तो ये जो प्रज्वल पांडे हैं ये सिवान जिले के रहने वाले हैं, जिनको ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री ऋषि सुनक हैं उन्होंने अपनी कोर कमेटी में शामिल किया है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा, सिवान जिले के रहने वाले हैं प्रज्वल पांडे। नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 10, हाल ही के घोषणा के अनुसार चेनारी में एथेनॉल प्लांट स्थापित किया जाएगा, यह किस जिले में है? तो चेनारी एथेनॉल प्लांट जो है वो रोहतास जिले में है। सही जवाब हो जाएगा सी, रोहतास जिला। नेक्स्ट देखते हैं 11 नंबर क्वेश्चन, बिहार के किस जिले में स्थित धार्मिक स्थल पुनौरा धाम को पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना में शामिल किया गया है? तो ये जो पुनौरा धाम है ये सीतामढ़ी जिले में है। सीतामढ़ी जिले का है पुनौरा धाम, जिसको जो पर्यटन मंत्रालय की योजना चल रही है प्रसाद योजना, उसमें उसको शामिल किया गया है। तो सही जवाब हो जाएगा सी, पुनौरा धाम जो है वो सीतामढ़ी जिले में है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12, बिहार के किस जिले में पहली बार प्लास्टिक कचरे से सड़क बनाई जाएगी? तो जो प्लास्टिक कचरे से सड़क बनाई जाएगी वो भागलपुर जिले में बनाई जाएगी। सही जवाब हो जाएगा बी, भागलपुर जिला। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13, पीएम गति शक्ति योजना के तहत अत्याधुनिक कार्गो टर्मिनल का निर्माण अडानी ग्रुप द्वारा बिहार में कहाँ किया जा रहा है? तो ये जो अत्याधुनिक कार्गो टर्मिनल का निर्माण किया जा रहा है जो अडानी ग्रुप कर रहा है, ये पूसा, पूसा के तहत कर रहा है। सही जवाब हो जाएगा पूसा, पूसा में किया जा रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14, किसने सब मिस्टर इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब जीतकर बिहार को गौरवान्वित किया है? तो सब मिस्टर इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब ये जो जीते हैं वो हैं नील आर्यन ठाकुर। सही जवाब हो जाएगा ए, नील आर्यन ठाकुर, जो बिहार के रहने वाले हैं, इन्होंने ये खिताब जीत करके बिहार को गौरवान्वित किया है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15, बिहार निम्नलिखित में से कौन सा न्यायालय यूट्यूब पर मुकदमे की सुनवाई करने वाला देश का पांचवा न्यायालय होगा? तो ये यूट्यूब पर मुकदमे की सुनवाई करेगा। तो ये जो न्यायालय है वो है पटना हाईकोर्ट, पटना उच्च न्यायालय। सही जवाब हो जाएगा ए, पटना उच्च न्यायालय जो है वो यूट्यूब पर मुकदमे की सुनवाई करने वाला देश का जो है ये पांचवा न्यायालय बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16, वनावरण के प्रतिशत की दृष्टि से बिहार के निम्नलिखित जिलों का सही अवरोही क्रम आपको बताना है वनावरण से संबंधित। तो जो सबसे है इसमें अवरोही क्रम में देखते हैं, कैमूर है, फिर जमुई है, फिर नवादा है, फिर मुंगेर है। तो सही जवाब हो जाएगा बी। इसका अवरोही क्रम जो होगा वहाँ मतलब वनावरण में सबसे ज़्यादा कैमूर में है, फिर जमुई में है, फिर नवादा में है, फिर मुंगेर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बिहार का कौन सा जिला पहला हंड्रेड परसेंट डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है? तो जो हंड्रेड परसेंट डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है वो जहानाबाद बन गया है। सही जवाब हो जाएगा डी, जहानाबाद जिला, जहाँ पे हंड्रेड परसेंट डिजिटल बैंकिंग सेवाएं प्रदान की जा रही हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, बिहार का पहला बैम्बू गार्डन कहाँ पे बनाया जा रहा है? ये बैम्बू गार्डन बनाया जा रहा है और ये बिहार का पहला बैम्बू गार्डन होगा। तो इसका जो निर्माण किया जा रहा है वो महाबोधि कनेक्शन सेंटर परिसर बोधगया में किया जा रहा है। सही जवाब हो जाएगा ए, महाबोधि कनेक्शन सेंटर परिसर बोधगया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, बिहार के किस बॉलीवुड अभिनेता को चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन बनाया है? तो चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन बनाया है पंकज त्रिपाठी को। सही जवाब हो जाएगा D, Pankaj Tripathi. Next question देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, बनारस की तर्ज पर बिहार के किस जिले में तैरता हुआ सीएनजी स्टेशन स्थापित किया जा रहा है? कि जो तैरता हुआ सीएनजी स्टेशन होगा वो पटना जिले में स्थापित किया जाएगा। सही जवाब हो जाएगा ए, पटना। और इसका जो निर्माण किया जा रहा है वो बनारस की तर्ज पर किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस, स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में गंगा किनारे वाले शहरों की सूची में बिहार के किस शहर ने प्रथम स्थान हासिल किया है? तो ये जो बिहार का मुंगेर जिला है इसको जो है इस सूची में पहला स्थान प्राप्त हुआ है। तो सही जवाब हो जाएगा डी, मुंगेर। मुंगेर को जो है स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में गंगा किनारे वाले शहरों की सूची में इसको प्रथम स्थान मिला है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस, छत पर बागवानी रूफटॉप गार्डनिंग योजना की शुरुआत निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार के द्वारा की गई है? तो छत पर बागवानी की जाएगी, ये जो योजना का प्रारंभ किया गया है ये किया गया है बिहार, बिहार राज्य के द्वारा। सही जवाब हो जाएगा डी, बिहार राज्य के द्वारा जो है इसकी प्रारंभ किया गया है, जिसमें छत पर बागवानी की योजना स्टार्ट की गई है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, सभी पंचायतों में किसान चौपाल योजना, जो किसान चौपाल आयोजित करने के लिए सीएम नीतीश कुमार ने कौन सा अभियान शुरू किया है? तो जो किसान चौपाल होगा इसका जो आयोजन किया जाएगा वो सभी पंचायतों में किया जाएगा। और ये कौन सी अभियान के तहत ये शुरू हुआ है? तो ये अभियान है रबी महाअभियान 2021-22। सही जवाब हो जाएगा सी, रबी महाअभियान 2021-22। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के रिपोर्ट के अनुसार 2022 में बिहार कि कौन सी नदी सबसे ज़्यादा प्रदूषित है? तो ये केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की रिपोर्ट है। इसके अनुसार मतलब कौन सी नदी जो है वो बिहार की वो सबसे ज़्यादा प्रदूषित नदी है, तो वो है सिरसिया नदी। सही जवाब हो जाएगा ए, सिरसिया नदी जो है वो सबसे ज़्यादा प्रदूषित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, कोरोना काल में स्वास्थ्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए निम्नलिखित में से किसे बिहार श्री सम्मान प्रदान किया गया है? तो ये जो बिहार श्री सम्मान प्रदान किया गया है ये किया गया है डॉक्टर मुकुंद कुमार सिंह को। सही जवाब हो जाएगा सी, डॉक्टर मुकुंद कुमार सिंह को। और इन्होंने कोरोना काल में जो है वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य प्रदर्शन किया है, इसलिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26, बिहार के किस जिले के सबलपुर दियारे में मां गंगा की 101 मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी? तो ये जो मां गंगा की 101 मीटर ऊंची प्रतिमा जो स्थापित की जाएगी वो पटना जिले में की जाएगी। सही जवाब हो जाएगा ए, पटना। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27, नबीनगर पावर स्टेशन की तीसरी इकाई 660 मेगावाट से बिजली का उत्पादन शुरू किया गया है। यह बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये जो नबीनगर पावर स्टेशन है ये बिहार के कौन से जिले में स्थित है? तो ये औरंगाबाद जिले में स्थित है। सही जवाब हो जाएगा डी, औरंगाबाद। और ये जो इकाई है नबीनगर पावर स्टेशन, ये तीसरी इकाई है और यहाँ से 660 मेगावाट जो है बिजली वो उत्पादित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, हाल ही में उपन्यास मैला आंचल, मैला आंचल ये उपन्यास है, ये जापानी भाषा में दोरोनो सुओ मैला पल्लू नाम से प्रकाशित किया है। इसके लेखक कौन है? तो दोरोनो सुओ या इसको मैला पल्लू नाम से इसको जापान में प्रकाशित किया गया है। तो इसको, इसके लेखक कौन है ये बताना है। तो ये जो मैला आंचल है इसके जो लेखक है वो फणीश्वर नाथ रेणु है। सही जवाब हो जाएगा बी, फणीश्वर नाथ रेणु का ये उपन्यास है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29, देश भर में काम के लिए विदेश जाने वाले लोगों की संख्या के मामले में सभी राज्यों में बिहार का कौन सा स्थान है? तो इसमें जो है बिहार का सेकेंड स्थान है, सही जवाब बी हो जाएगा, दूसरा स्थान है। पहले पे जो है वो उत्तर प्रदेश है और सेकंड पे जो है वो बिहार राज्य है, जो कि विदेश, अब जो भी काम के लिए अपने रोजगार की तलाश में विदेश जाने के मामले में है ये। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 30, बिहार विधान परिषद के उपसभापति कौन बने हैं? तो जो बिहार विधान परिषद है, बिहार विधा, बिहार की जो विधान परिषद है उसके जो उपसभापति बने हैं वो रामचंद्र पूर्वे बने हैं। सही जवाब डी हो जाएगा, रामचंद्र पूर्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 31, किस राज्य का विधान परिषद देश का पहला डिजिटल सदन बन गया है? तो ये जो बन गया है ये बिहार राज्य का है। सही जवाब हो जाएगा बी, बिहार। तो बिहार राज्य का जो विधान परिषद है वो पहला जो है वो डिजिटल ई सदन बन गया है। वहां पे जो सारे कामकाज जो भी होंगे वो इलेक्ट्रिक तरीके से किए जाएंगे, सारे वो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से उसको कंप्लीट किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 32, चर्चा में रहा बरना बरना पर्व बिहार के किस जनजाति का एक प्रमुख त्योहार है? तो जो बरना पर्व है ये जो है ये थारू जनजाति का प्रमुख त्योहार है। सही जवाब हो जाएगा सी, थारू। तो ये ध्यान रखिएगा, अभी ये हाल फिलहाल में चर्चा में था बरना पर्व और ये जो है थारू जनजाति का त्योहार है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से बिहार के किस स्थल को आउटलुक ट्रैवलर अवार्ड 2022 समारोह में सर्वश्रेष्ठ आध्यात्मिक स्थल का सम्मान दिया गया है? तो बोधगया, जो बोधगया आध्यात्मिक स्थल है, सी सी जो है वो बोधगया धार्मिक जो स्थल है, इसको आउटलुक ट्रैवलर अवार्ड में सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो 2021 रिपोर्ट के संबंध में बताना है कौन से कथन जो है वो सही हैं। पहला है, आईपीसी के तहत दर्ज मामलों के आधार पर बिहार देश में सातवें स्थान पर है। और सेकंड है, जमीन संबंधी विवादों के मामले में बिहार देश में पहले स्थान पर है और सर्वाधिक हत्या के मामले में बिहार जो है वो दूसरे मामले पे है। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी, ये तीनों ही कथन जो है वो सही हैं। तो अभी जो ये आया है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो 2021 की रिपोर्ट आई है, इसमें बिहार के बारे में है, तो आप ये फैक्ट्स को ध्यान रखिएगा कि जो आईपीसी के तहत जो भी मामले दर्ज हुए हैं उसमें बिहार का जो है सातवां स्थान है और जो भी जमीन संबंधी मैटर हुआ है उसमें बिहार जो है वो फर्स्ट पे है और जो भी हत्या के मामले थे हत्या के मामले में बिहार जो है वो दूसरे स्थान पे है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, बिहार की तर्ज पर देश में किस तिथि को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाएगा? तो जो राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस होता है ये पाँच अक्टूबर को होता है। सही जवाब हो जाएगा सी, पाँच अक्टूबर को। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जल जीवन हरियाली योजना के तहत बिहार के किस जिले में स्थित धनौती नदी से गाद हटाकर उसे पुनर्जीवित किया जा रहा है? तो जो धनौती नदी है उसमें बहुत सारे जो गाद जमे थे उनको हटा करके उसको वापस से पुनर्जीवित किया जा रहा है और ये जो कार्य संपन्न किया जा रहा है ये जल जीवन हरियाली योजना के तहत किया जा रहा है। तो जो धनौती नदी है ये पूर्वी चंपारण जिले में बहती है। सही जवाब हो जाएगा बी, पूर्वी चंपारण जिला। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, महिलाओं के खिलाफ अपराध के मामले में बिहार को देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये महिलाओं के खिलाफ अपराध की बात कर रहा है, तो इसमें जो बिहार को राज्य, जो बिहार राज्य है उसमें जो स्थान प्राप्त हुआ वो छब्बीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। सही जवाब हो जाएगा डी, छब्बीसवां स्थान महिलाओं के खिलाफ अपराध के मामले में बिहार को देश में प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित में से किसे हाल में, हाल ही में 2022 का बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार दिया गया है? तो ये अभी जो बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार दिया गया है ये माधव हाड़ा को दिया गया है। सही जवाब हो जाएगा डी, माधव हाड़ा। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस, हाल ही में 13 नवंबर 2022 को पटना में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री की प्रतिमा का अनावरण किया है?
तो ये जो जवाहरलाल नेहरू की प्रतिमा है, इसका जो अभी अनावरण किया है वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया है। तो सही जवाब हो जाएगा डी, पटना, सॉरी जवाहरलाल नेहरू। इनका जो, इनकी जो मूर्ति का अनावरण किया गया है वो पटना जिले में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 40, छात्राओं को सैनिटरी नैपकिन खरीदने हेतु तीन सौ रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की गई है? तो ये बिहार राज्य के द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई है। सही जवाब हो जाएगा सी, बिहार राज्य। इसमें तीन सौ रुपये की जो है वो आर्थिक सहायता दी जाएगी जो भी छात्राएं हैं उनको सैनिटरी पैड खरीदने के लिए। और ये जो योजना के तहत प्रारंभ किया गया है वो है मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य योजना। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 41, बिहार राज्य सरकार की घोषणा के अनुसार ताड़ी के बदले नीरा का व्यवसाय करने के लिए सतत जीविकोपार्जन योजना के तहत कितने रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी? तो इसमें, इसके तहत जो है वो एक लाख रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। तो सही जवाब इसका बी हो जाएगा, एक लाख रुपए। इसमें क्या होगा कि ताड़ी के बदले नीरा जो भी व्यवसाय करेगा उसको, उसका जो जीविकोपार्जन है वो सतत तरीके से चलता रहे, तो वो योजना है सतत जीविकोपार्जन योजना, इसी के तहत जो है उसको एक लाख रुपए प्रदान किए जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 42, 28 नवंबर 2022 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस शहर में गंगा जल आपूर्ति योजना, जो गंगा जल योजना की उपलब्धता की शुरुआत की है? तो जो गंगा जल आपूर्ति योजना है अभी इसका प्रारंभ जो है वो 28 नवंबर 2022 को हुआ है। और ये किस जिले से प्रारंभ किया गया है? तो ये गया जिले से इसको प्रारंभ किया गया है। सही जवाब हो जाएगा बी, गया जिला। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 43, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वृक्षावरण का क्षेत्र है। जो टोटल बिहार में वृक्षावरण का क्षेत्र है वो है 2341 वर्ग किलोमीटर। सही जवाब हो जाएगा डी, 2341 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 44, हाल ही में बिहार के किस जिले के विदेश्वर पाठक को निक्की एशिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो जो निक्की एशिया पुरस्कार है इसे सम्मानित किया गया है विदेश्वर पाठक को, और ये विदेश्वर पाठक जो हैं वो वैशाली जिले के रहने वाले हैं। तो सही जवाब हो जाएगा सी, वैशाली जिला। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 45, बिहार के किस जिले में मां सीता की दो सौ इक्यावन फीट की प्रतिमा का निर्माण होगा, जो विश्व में माता सीता की जो सबसे बड़ी प्रतिमा है वो होने वाली है? तो ये जो माता सीता की दो सौ इक्यावन फीट प्रतिमा का जो निर्माण किया जा रहा है वो सीतामढ़ी जिले में किया जा रहा है। सही जवाब हो जाएगा ए, सीतामढ़ी जिला। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46, बिहार में स्थित किस बिजली संयंत्र को स्वर्ण शक्ति अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये जो स्वर्ण शक्ति अवार्ड दिया गया है ये कहलगांव बिजली संयंत्र को दिया गया है। सही जवाब डी है, कहलगांव बिजली संयंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 47, पद्मश्री से सम्मानित, पद्मश्री से सम्मानित बिहार के लोक गायक व संगीतकार ब्रज किशोर दुबे का हाल ही में निधन हो गया। बताएं कि उन्हें किस वर्ष संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ये जो पद्मश्री से सम्मानित लोक गायक और संगीतकार थे ब्रज किशोर दुबे, इनको जो है 2017 में नाटक अकादमी पुरस्कार दिया गया था। तो सही जवाब हो जाएगा सी 2017। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 48, Bihar के पैरा एथलीट शैलेश कुमार, शैलेश कुमार जो है वो पैरा एथलीट हैं। इन्होंने world para athletics grand prix में रजत पदक जीता है। ये Bihar के किस जिले से संबंधित हैं? तो ये जमुई जिले से संबंधित है। सही जवाब हो जाएगा ए, जमुई जिला। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 49, राज्य में चलाया जा रहा सांस कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो जो सांस कार्यक्रम है ये किससे संबंधित है? तो इसका जो संबंध है वो निमोनिया से नवजात बच्चों की होने वाली मृत्यु के लिए जागरूकता अभियान है। सही जवाब सी हो जाएगा। ये जो सांस कार्यक्रम है वो जो भी निमोनिया के तहत जो नौ नवजात बच्चे होते हैं और जिनकी उनकी मृत्यु हो जाती है, उसी के लिए जागरूकता फैलाने के लिए ये जो अभियान है सांस अभियान, इसको प्रारंभ किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 50 और ये लास्ट क्वेश्चन है इस PRACTICE SET का। तो 50 नंबर क्वेश्चन है, Bihar के किस जिले को नेशनल वाटर अवार्ड प्रदान किया गया है? तो जो नेशनल वाटर अवार्ड प्रदान किया गया है ये पूर्वी चंपारण और गया जिले को प्रदान किया गया है। तो सही जवाब हो जाएगा डी, पूर्वी चंपारण और गया जिला। इसी के साथ ये PRACTICE SET समाप्त होता है। हम मिलेंगे अब नेक्स्ट अपने वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियोस को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।